हेलो इन्वेस्टोग्राफर्स, चलिए देखते हैं nifty और bank nifty के अंदर कल क्या एक्शन हमें देखने को मिल सकता है। इसी के साथ कौन से स्टॉक्स हम लोग ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। nifty की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आज हमें nifty में एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला। ऑलमोस्ट अगर हम देखें तो एक अच्छा ब्रेकआउट भी हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा था। अगर हम डेली चार्ट पैटर्न पे एक बार फिर से जाके देखें तो आपको दिखेगा जो एक nifty ने तीन दिन से रेंज बना रखी थी, जो एक हाई बना रखा था nifty ने लगभग 18,260 270 के जोन पे, उसको आज अच्छे से क्रॉस भी करने की कोशिश करी और काफी टाइम सस्टेन भी करने की कोशिश करी। बट अगर आप मार्केट के सेकंड हाफ में जाकर के देखोगे तो एक शार्प सेलिंग हमें बारह साढ़े बारह के बाद देखने को मिली, जो कि मार्केट को वापस से ऑलमोस्ट कल के क्लोजिंग बेसिस पर पुश करके ले गई। तो कहीं ना कहीं हमें एक चीज मार्केट में जरूर देखने को मिल रही है कि 18,260 270 का जो जोन है, मार्केट को उसके ऊपर टिकने में काफी दिक्कत आ रही है, मार्केट उसके ऊपर ज्यादा सस्टेन नहीं कर पा रहा है। और ये लेवल इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि अगर आप डेली चार्ट पैटर्न पर भी देखोगे तो ये पूरा का पूरा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है, एक मेजर रेजिस्टेंस एरिया है, और उस लेवल को nifty को फिलहाल क्रॉस करने में यहाँ पर दिक्कत आ रही है। अब इसी के साथ अगर हम इंट्राडे टाइम फ्रेम पर जाकर के देखें कि कल हमें क्या ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो अगेन आप देख सकते हो कि एक मार्केट में अच्छा पैटर्न हमें फिर से क्लोजिंग बेसिस पे देखने को मिला है। ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो डेढ़ बजे के बाद एक कंसोलिडेशन ही क्लोजिंग तक हमें देखने को मिला, तो इससे हमें एक टाइट रेंज मिल जाती है कल के मार्केट के अंदर अपने लेवल्स और अपने ट्रेडिंग एनालिसिस, अपने ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को बनाने के लिए। शॉर्ट साइड पर अगर हम देखें तो मार्केट अगर हमें सस्टेन करता हुआ दिखता है 18,249, 18,250 के लेवल के नीचे, तो वहां पे फिर मार्केट में हम शॉर्ट साइड जाने के लिए देख सकते हैं, जिसके अंदर एक छोटा सा हमें सपोर्ट देखने को मिलेगा 18,215 20 के आसपास। और अगर वहां से गिरावट हमें सस्टेन करती हुई दिखती है, वहां से गिरावट अगर कंटिन्यू होती हुई दिखाई देती है, तो फिर ये गिरावट आपको नीचे की साइड लगभग 18,200 और फिर अगर एक्सट्रीम गिरावट हमें देखने को मिलती है तो 18,150 60 का जोन और उसके नीचे 18,100 के आसपास के लोअर साइड पे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। हमें अपसाइड एक्शन देखने को मिलता है तो nifty में अपसाइड के लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा 18,283 का। अगर 18,283 के लेवल के ऊपर nifty हमें सस्टेन करता हुआ दिखता है तो फिर हम nifty में लॉन्ग करने के लिए कंसिडर कर सकते हैं, जिसके targets हमें 18,320 से लेकर के 18,340 50 के जोन पे मिलेंगे अल्ट्रा शॉर्ट टर्म। अगर वो कंटिन्यू करता है मूव थोड़ा और ऊपर तो फिर मोमेंटम भी हमें देखने को मिल सकता है। और ऐसे में स्टॉप लॉस अप्रॉक्सीमेटली अगर देखिए यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो आप इस सपोर्ट के आसपास अपने स्टॉप लॉस को एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं और depending upon exact price action क्या होता है आप छोटा स्टॉप लॉस भी वहां पे उम्मीद कर सकते हैं। तो राउंड फिगर में अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं आपको 20 से 30 पॉइंट का SL मिल सकता है और अगर प्राइस एक्शन कुछ स्पेसिफिक होता है तो आप और छोटा SL भी वहां पे लगाने की कोशिश कर सकते हो। bank nifty की तरफ अगर हम चल करके देखें तो bank nifty में अगर आप डेली चार्ट पैटर्न देखोगे तो अगेन आपको सिमिलर ही कहानी देखने को मिली कि कल bank nifty ने एक अच्छा बाउंस बैक जरूर लिया।
आज एक गैप अप ओपनिंग हुई, सस्टेन करने की कोशिश करी, बट लेटर हाफ के अंदर हमें सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ दिखा साढ़े बारह के बाद, और वो सेलिंग प्रेशर हमें कंटिन्यूएशन में देखने को मिल रहा है। अब इसी के साथ अगर हम बात करें तो आज का जो लो bank nifty ने यहाँ पर बनाया है वो अगर आप देखोगे तो एक important kind of support area यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। तो अगर bank nifty इसके नीचे हमें कल के दिन में सस्टेन करता हुआ दिखता है, 43,120 के नीचे अगर सस्टेन करता हुआ दिखता है, तो वहां पे हम bank nifty को शॉर्ट करने के लिए कंसीडर कर सकते हैं। और अगर ये सस्टेन करता है लेवल इसके नीचे तो फिर वहां पे हमें लगभग targets इसमें 42,970 या 43,000 का लेवल, उसके नीचे हमें लेवल मिल सकते हैं लगभग 42,600 से 42,700 के जोन के। अपसाइड की अगर हम bank nifty में बात करें तो अगर 43,300 लगभग 43,300 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो वहां पे हम अपसाइड इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वहां पे फिर हम अपसाइड में एक्सपेक्टेशन अपनी रख सकते हैं और वो फिर हमें 43,520 और उसके ऊपर कहीं ना कहीं 43,600 और उसके ऊपर 43,700 प्लस के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अब अगर हम स्टॉक्स की तरफ आए कि कौन से स्टॉक्स में हमें ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी कल मिल सकती है, तो सबसे पहला है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस में जो ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है वो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, आपको इसको ध्यान से समझना पड़ेगा। यहाँ पे हमें लॉन्ग साइड और शॉर्ट साइड दोनों साइड अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो उसको ध्यान से सुनिएगा। अगर हम बात करें बजाज फाइनेंस में, यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे इंट्राडे में निकल करके आ रहे हैं, 6575 और 6540 का। अगर बजाज फाइनेंस ब्रेकडाउन देता है six four six five four zero का, तो ऐसे ब्रेकडाउन के अंदर आपको फिर targets इसमें 6440 और उसके नीचे 6380 के शॉर्ट साइड पे देखने को मिल सकते हैं, जिसमें आप स्टॉप लॉस अपना अपर साइड पे 6570, 6575 के आसपास लगाने के लिए देख सकते हो। वहीं पर अगर बजाज फाइनेंस में एक अपसाइड मोमेंटम बनता है 6575 के जोन के ऊपर, तो फिर आप लॉन्ग साइड वहां पे कंसीडर कर सकते हो जाने के लिए, जहां पे 6650 और 6690 के जोन का, यानी राउंड फिगर में 6650 और 6700 के जोन के आपके targets यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और वहां पे जो फिर SL है वो आप लोअर सपोर्ट पे लगा सकते हो, जो कि लगभग लगभग आप कंसीडर करिए 25 से 30 पॉइंट लोअर साइड पे आपको स्टॉप लॉस इसमें देखने को मिल जाएगा। बजाज फाइनेंस में इस तरह का ट्रेड बनने का रीजन क्या है, मैं आपको डेली चार्ट पैटर्न पे ले जाकर के दिखाता हूं। आप देख सकते हो क्लियरली यहाँ पे हमें एक हायर हाई हायर लो का पैटर्न देखने को मिल रहा है, तो वहां पे एक एक्सपेक्टेशन रहती है कि पुल बैक थोड़ा और नीचे कंटिन्यू हो सकता है लगभग 200 ईएमए के जोन तक। बट वहीं पर अगर आप देखो तो एक मेजर रेजिस्टेंस का काइंड ऑफ यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ है। तो अगर इस ब्रेकआउट को ये सस्टेन करके ऊपर जाना स्टार्ट करता है तब आपको अपसाइड का ट्रेड वहां पे मिलेगा। तो ये इस वजह से थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन हो जाती है, बट इस तरह की सिचुएशंस में आपको कई बार इंट्राडे में बढ़िया अपॉर्चुनिटीज मिल जाती है। नेक्स्ट ट्रेड की तरफ अगर हम चलें तो वो है मारुति का ट्रेड। मारुति की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते हो मारुति पिछले कुछ दिनों में हमें एक अच्छे मोमेंटम में अपसाइड जाता हुआ दिख रहा है, रेजिस्टेंस एरियाज को भी लगातार क्रॉस कर रहा है, काफी अच्छे से सस्टेन करता हुआ दिख रहा है। और अभी अगर हम इसका चार्ट पैटर्न देखें तो एक अच्छी टाइट रेंज में हमें पिछले ऑलमोस्ट दो दिन ये देखने को मिला, या डेढ़ दिन ऑलमोस्ट देखने को मिला है। तो अगर इस रेंज का हमें ब्रेकआउट यहाँ पर होता हुआ दिखता है 9130 के लेवल के ऊपर, तो वहां पे हम इसको इंट्राडे में लॉन्ग करने के लिए कंसिडर कर सकते हैं with a stop loss around 9100, यानी इसमें भी लगभग 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस आपको देखने को मिलेगा। targets आप इसके अंदर 9225 का पहला रख सकते हो। सेकंड टारगेट अगर मोमेंटम बनता है तो 9300 प्लस का आपको देखने को मिल सकता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए आपको सबसे बढ़िया ट्रेड कौन सा लगा, nifty और bank nifty में आपका पर्सनल ओपिनियन क्या है, आप किस साइड अपना व्यू बना रहे हो या फिर आप भी लेवल्स को फॉलो करके ही ट्रेडिंग के अंदर जाते हो। इसी के साथ बजाज फाइनेंस, मारुति में ट्रेड आपको कैसा लगा, क्या आप इंटरेस्टेड हो उसके अंदर, और अगर कोई स्टॉक है जिसमें आप ट्रेड में इंटरेस्टेड हो, आपकी नजर में है, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में शेयर करिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Big Bulls Club जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा उसको जरूर ज्वाइन करिए। अगर आप एक अच्छे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर या एक अच्छे शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेडर बनना चाहते हो और स्विंग ट्रेड के हमारे जो पर्सनल पिक्स होते हैं उनको बाय करना चाहते हो, स्टॉप लॉस targets के साथ जो हम ट्रेड आइडिया शेयर करते हैं उसका फायदा उठाना चाहते हो, तो बिल्कुल ज्वाइन करने के लिए देखिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए thank you.